स्टोरी जैम में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे कहानियाँ, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। आज सुनिए qurratulain hyder की लिखी kahani फोटोग्राफर। मौसम बहार के फूलों से घिरा बेहद लुभावना गेस्ट हाउस हरे भरे टीले की चोटी पर दूर से नजर आ जाता है। टीले के ऐन नीचे पहाड़ी झील है। एक बल खाती सड़क झील के किनारे किनारे गेस्ट हाउस के फाटक तक पहुंचती है। फाटक के नज़दीक वॉलरस जैसी मूछों वाला एक फोटोग्राफर अपना साजो सामान फैलाए एक टीन की कुर्सी पर चुपचाप बैठा रहता है। ये गुमनाम पहाड़ी कस्बा टूरिस्ट इलाके में नहीं है, इस वजह से बहुत कम सियाह इस तरफ आते हैं। चुनाचे जब कोई सुहाग रात मनाने वाला जोड़ा या कोई मुसाफिर गेस्ट हाउस में आ पहुंचता है तो फोटोग्राफर बड़ी उम्मीद और सब्र के साथ अपना कैमरा संभाले बाग की सड़क पर टहलने लगता है। बाग के मालिक से उसका समझौता है। गेस्ट हाउस में ठहरी किसी नौजवान खातून के लिए सुबह सवेरे गुलदस्ता ले जाते वक्त माली फोटोग्राफर को इशारा कर देता है और जब सुहाग रात मनाने वाला जोड़ा नाश्ते के बाद नीचे बाग में आता है तो माली और फोटोग्राफर दोनों उनके इंतज़ार में चौकस मिलते हैं। फोटोग्राफर मुद्दतों से यहाँ मौजूद है, ना जाने और कहीं जाकर अपनी दुकान क्यों नहीं सजाता, लेकिन वो इसी कस्बे का बाशिंदा है। अपनी झील और अपनी पहाड़ी छोड़कर कहाँ जाए। इस फाटक की पुलिया पर बैठे बैठे उसने बदलती दुनिया के रंगारंग तमाशे देखे हैं। पहले यहाँ साहब लोग आते थे, बरतानवी प्लांटर्स, सफ़ेद सोला हैट पहने कॉलोनियल सर्विस के जगादारी ओहदेदार, उनकी मेम लोग और बाबा लोग। रात रात भर शराबें उड़ाई जाती थीं और ग्रामाफोन चीखते थे और गेस्ट हाउस के निचले ड्राइंग रूम में लकड़ी के बने फर्श पर डांस होता था। दूसरी बड़ी लड़ाई के ज़माने में अमरीकन आने लगे थे। फिर मुल्क को आज़ादी मिली और इक्का दुक्का सियाह आने शुरू हुए, या सरकारी अफसर, या नए ब्याहे जोड़े, या मुसव्विर या कलाकार जो तन्हाई चाहते हैं। ऐसे लोग जो बरसात की शामों को झील पर झुकी धनुष का नज़ारा करना चाहते हैं। ऐसे लोग जो सुकून और मोहब्बत की तलाश में हैं, जिसका ज़िंदगी में वजूद नहीं। क्योंकि हम जहाँ जाते हैं फ़ना हमारे साथ है, हम जहाँ ठहरते हैं फ़ना हमारे साथ है, फ़ना मुसलसल हमारी हम सफ़र है। गेस्ट हाउस के मुसाफिरों की अवाक जवाक जारी है। फोटोग्राफर के कैमरे की आंख ये सब देखती है और ख़ामोश रहती है।
एक रोज़ शाम पड़े एक नौजवान और एक लड़की गेस्ट हाउस में आन उतरे। ये दोनों अंदाज से सुहागरात मनाने वाले मालूम नहीं होते थे, लेकिन बेहद खुश और संजीदा से वो अपना सामान उठाए ऊपर चले गए। ऊपर की मंजिल बिल्कुल खाली पड़ी थी। सीने के बराबर में डाइनिंग हॉल था और उसके बाद 3 बड़े रूम्स। ये कमरा मैं लूंगा, नौजवान ने पहले बेडरूम में दाखिल होकर कहा, जिसका रुख झील की तरफ था। लड़की ने अपनी छतरी और ओवरकोट उस कमरे के एक पलंग पर फेंक दिया था। उठाओ अपना बोरिया बिस्तर, नौजवान ने उससे कहा। अच्छा। लड़की दोनों चीज़ें उठाकर बराबर के सिटिंग रूम से गुजरती दूसरे में चली गई, जिसके पीछे एक पुख्ता गलियारा सा था। कमरे के बड़े बड़े दरीचों में से वो मजदूर नजर आ रहे थे जो एक सीढ़ी उठाए पिछली दीवार की मरम्मत में मसरूफ थे। एक बैरा लड़की का सामान लेकर अंदर आया और दरीचों के पर्दे बराबर करके चला गया। लड़की सफ़र के कपड़े बदल कर सिटिंग रूम में आ गई। नौजवान आतिशदान के पास एक आराम कुर्सी पर बैठा कुछ लिख रहा था। उसने नजरें उठाकर लड़की को देखा। बाहर झील पर दफतन अंधेरा छा गया था। वो दरीचे में खड़ी होकर बाग के धुंधलके को देखने लगी। फिर वो भी एक कुर्सी पर बैठ गई। न जाने ये दोनों क्या बातें करते रहे। फोटोग्राफर जो अब भी नीचे फाटक पर बैठा था, उसका कैमरा आंख रखता था, लेकिन सुनने से लाचार था। कुछ देर बाद वो दोनों खाना खाने के कमरे में गए और दरीचे से लगी हुई मेज़ पर बैठ गए। झील के दूसरे किनारे पर कस्बे की रोशनियां झिलमिला उठी थीं। उस वक्त तक एक यूरोपियन सयाह भी गेस्ट हाउस में आ चुका था। वो खामोश डाइनिंग हॉल के दूसरे कोने में चुपचाप बैठा खत लिख रहा था। चंद पिक्चर पोस्टकार्ड्स भी उसके सामने मेज़ पर रखे थे। ये अपने घर खत लिख रहा है कि मैं एक रहस्यमयी जगह के एक रहस्यमयी डाक बंगले में मौजूद हूँ। सुर्ख साड़ी पहने एक रहस्यमयी हिंदुस्तानी लड़की मेरे सामने बैठी है। बड़ा ही रोमांटिक माहौल है, लड़की ने चुपके से कहा। उसका साथी हंस पड़ा। खाने के बाद वो दोनों फिर सिटिंग रूम में आ गए। नौजवान अब उसे कुछ पढ़कर सुना रहा था। रात गहरी होती गई। दफतन लड़की को जोर की छींक आई और उसने सूं सूं करते हुए कहा, अब सोना चाहिए। तुम अपनी जुकाम की दवा पीना ना भूलना, नौजवान ने फिक्र से कहा। हाँ, शब्बा खैर, लड़की ने जवाब दिया और अपने कमरे में चली गई। पिछला गलियारा घुप अंधेरे में पड़ा था। कमरा बेहद पुरसुकून, खुनक और आरामदेह था। जिंदगी बेहद पुरसुकून और आरामदेह थी।
लड़की ने कपड़े बदल कर सिंगार मेज़ की दराज खोली, दवा की शीशी निकाली कि दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने अपना काला किमोनो पहनकर दरवाज़ा खोला। नौजवान ज़रा खराया हुआ था, सामने खड़ा था। मुझे भी बड़ी सख्त खांसी उठ रही है, उसने कहा। अच्छा। लड़की ने दवा की शीशी और चमचा उसे दे दिया। चमचा नौजवान के हाथ से छूटकर फर्श पर गिर गया। उसने झुककर चमचा उठाया और अपने कमरे की तरफ चला गया। लड़की रोशनी बुझाकर सो गई। सुबह को वो नाश्ते के लिए ड्राइंग रूम में गई। जीने के बराबर वाले हॉल में फूल महक रहे थे। तांबे के बड़े बड़े गुलदान ब्रासों से चमकाए जाने के बाद हॉल के झिलमिलाते चोबी फर्श पर एक कतार में रख दिए गए थे और ताज़ा फूलों के अंबार उनके नज़दीक रखे हुए थे। बाहर सूरज ने झील को रोशन कर दिया था और जर्द व सफ़ेद तितलियां हरियाली पर उड़ती फिर रही थीं। कुछ देर बाद नौजवान हंसता हुआ जीने पर नमुदार हुआ। उसके हाथ में गुलाब के फूलों का एक गुच्छा था। माली नीचे खड़ा है, उसने ये गुलदस्ता तुम्हारे लिए भिजवाया है, उसने कमरे में दाखिल होकर मुस्कुराते हुए कहा और गुलदस्ता मेज़ पर रख दिया। लड़की ने एक कली उठाकर बेख्याली से उसे अपने बालों में लगा लिया और अखबार पढ़ने में मसरूफ़ हो गई। एक फोटोग्राफर भी नीचे मंडरा रहा है। उसने मुझसे बड़ी संजीदगी से तुम्हारे मुतालिक दरियाफ्त किया कि तुम फलां फिल्मी स्टार तो नहीं। नौजवान ने कुर्सी पर बैठकर चाय बनाते हुए कहा। लड़की हंस पड़ी। वो एक नामवर डांसर थी, मगर इस जगह पर किसी ने उसका नाम भी न सुना था। नौजवान लड़की से भी ज़्यादा मशहूर संगीतकार था, मगर उसे भी यहाँ कोई न पहचान सका था। इन दोनों को अपनी अस्थाई गुमनामी और मुकम्मल सुकून के ये मुख्तसर लम्हात बहुत भले मालूम हुए। कमरे के दूसरे कोने में नाश्ता करते हुए अकेले यूरोपियन ने आंखें उठाकर इन दोनों को देखा और ज़रा सा मुस्कुराया। वो भी इन दोनों की खामोश खुशी में शरीक हो चुका था। नाश्ते के बाद वो दोनों नीचे गए और बाग के किनारे गुलमोहर के नीचे खड़े होकर झील को देखने लगे। फोटोग्राफर अचानक छलावे की तरह सामने आ खड़ा हुआ। उसने बड़े ड्रामाई अंदाज में टोपी उतारी और सर झुकाकर कहा, फोटोग्राफ लेडी। लड़की ने घड़ी देखी। हम लोगों को अभी बाहर जाना है, देर हो जाएगी। लेडी। फोटोग्राफर ने पांव मुंडेर पर रखा और एक हाथ फैलाकर बाहर की दुनिया की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया।
बाहर कारज़ारे हयात, मतलब जिंदगी में घमासान का रन पड़ा है। मुझे मालूम है इस घमासान से निकलकर आप दोनों खुशी के चंद लम्हे चुराने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। देखिए, इस झील के ऊपर धनुष पल की पल में गायब हो जाती है। लेकिन मैं आपका ज़्यादा वक्त न लूँगा, इधर आइए। बड़ा बातूनी फोटोग्राफर है, लड़की ने चुपके से अपने साथी से कहा। माली, जो गोया अब तक अपने क्यू का मुंतज़िर था, दूसरे दरख्त के पीछे से निकला और लपक कर एक और गुलदस्ता लड़की को पेश किया। लड़की खिलखिलाकर हंस पड़ी। वो और उसका साथी अमर सुंदरी पार्वती की मूर्ति के करीब जा खड़े हुए। लड़की की आंखों में धूप आ रही थी, इसलिए उसने ज़रा मुस्कुराते हुए आंखें ज़रा सी चौंधिया दी थीं। क्लिक क्लिक, तस्वीर उतर गई। तस्वीर आपको शाम को मिल जाएगी। Thank you lady, thank you sir. Photographer ने ज़रा सा झुककर दोबारा टोपी छुई। लड़की और उसका साथी कार की तरफ चले गए। सैर करके वो दोनों शाम पड़े लौटे। संध्या की नारंगी रोशनी में देर तक बाहर घास पर पड़ी कुर्सियों पर बैठे रहे। जब कोहरा गिरने लगा तो अंदर की निचली मंजिल के लंबे चौड़े और खामोश ड्राइंग रूम में नारंगी कुमकुमों की रोशनी में आ बैठे। न जाने क्या बातें कर रहे थे जो किसी तरह ख़त्म होने को ही नहीं आती थी। खाने के वक्त वो ऊपर चले गए। सुबह सवेरे वो वापस जा रहे थे और अपनी बातों में उनको फोटोग्राफर और उसकी खींची हुई तस्वीर याद भी न रही। सुबह को लड़की अपने कमरे में ही थी जब बैरे ने अंदर आकर एक लिफाफा पेश किया। फोटोग्राफर साहब ये रात को दे गए थे, उसने कहा। अच्छा, सामने वाली दराज में रख दो, लड़की ने बेख्याली से कहा और बाल बनाने में जुटी रही। नाश्ते के बाद सामान बांधते हुए उसे वो दराज खोलना याद ना रही और जाते वक्त खाली कमरे पर एक सरसरी नज़र डालकर वो तेज़ तेज़ चलती कार में बैठ गई। नौजवान ने कार स्टार्ट कर दी। कार फाटक से बाहर निकली। फोटोग्राफर ने पुलिया पर से उठकर टोपी उतारी। मुसाफिरों ने मुस्कुराकर हाथ हिलाए। कार ढलवान से नीचे रवाना हो गई। वो वॉलरस जैसी मूछों वाला फोटोग्राफर अब बहुत बूढ़ा हो चुका है और उसी तरह उस गेस्ट हाउस के फाटक पर टीन की कुर्सी बिछाए बैठा है और सयाहों की तस्वीरें उतारता रहता है, जो अब नई हवाई सर्विस शुरू होने की वजह से बड़ी तादाद में इस तरफ आने लगे हैं। लेकिन इस वक्त एयरपोर्ट से जो टूरिस्ट कोच आकर फाटक में दाखिल हुई, उसमें से सिर्फ एक खातून अपना अटैची केस उठाए बरामद हुई और ठिठक कर उन्होंने फोटोग्राफर को देखा, जो कोच को देखते ही फौरन उठ खड़ा हुआ था। मगर किसी जवान और हसीन लड़की के बजाय एक अधेड़ उम्र की बीवी को देखकर मायूसी से दोबारा जाकर अपनी टीन की कुर्सी पर बैठ चुका था।
खातून ने दफ्तर में जाकर रजिस्टर में अपना नाम दर्ज किया और ऊपर चली गई। गेस्ट हाउस सुनसान पड़ा था। सयाहों की एक टोली अभी अभी आगे रवाना हुई थी और बैरे कमरे की झाड़ पोंछ कर चुके थे और डाइनिंग हॉल में दरीचे के नीचे सफ़ेद बुराक मेज़ पर छुरी कांटे जगमगा रहे थे। खातून दरमियानी बेडरूम में से गुजरकर पिछले कमरे में चली गई और अपना सामान रखने के बाद फिर बाहर आकर झील को देखने लगी। चाय के बाद वो खाली सिटिंग रूम में जा बैठी और रात हुई तो जाकर अपने कमरे में सो गई। गलियारे में से कुछ परछाइयों ने अंदर झांका तो वो उठकर दरीचे में गई, जहां मजदूर दिन भर काम करने के बाद सीढ़ी दीवार से लगी छोड़ गए थे। गलियारा भी सुनसान पड़ा था। वो फिर पलंग पर आकर लेटी तो चंद मिनट बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने दरवाज़ा खोला, बाहर कोई न था। सिटिंग रूम भाएं भाएं कर रहा था। वो फिर आकर लेटी रही। कमरा बहुत सर्द था। सुबह को उठकर उन्होंने अपना सामान बांधते हुए सिंगार मेज की दराज खोली तो उसके अंदर पीछे पीले कागज़ के नीचे से एक लिफाफे का कोना नजर आया जिस पर उनका नाम लिखा था। खातून ने ज़रा ताज्जुब से लिफाफा बाहर निकाला। एक कॉकरोच कागज़ की तह में से निकलकर खातून की उंगली पर आ गया। उन्होंने दहल कर उंगली झटकी और लिफाफे में से एक तस्वीर सरक कर नीचे गिर गई, जिसमें एक नौजवान और एक लड़की अमर सुंदरी पार्वती की मूर्ति के करीब खड़े मुस्कुरा रहे थे। तस्वीर का कागज़ पीला पड़ चुका था। खातून चंद लम्हों तक गुमसुम उस तस्वीर को देखती रहीं, फिर उसे अपने बैग में रख लिया। बैरे ने बाहर से आवाज़ दी कि एयरपोर्ट जाने वाली कोच तैयार है। खातून नीचे गई। फोटोग्राफर नए मुसाफिरों की ताक में बाग की सड़क पर टहल रहा था। उसके करीब जाकर खातून ने बेतकल्लुफ़ी से कहा, कमाल है, 15 बरस में कितनी बार सिंगार मेज़ की सफाई की गई होगी, मगर ये तस्वीर कागज़ के नीचे इसी तरह पड़ी रही। फिर उनकी आवाज़ में झल्लाहट आ गई। और यहाँ का इंतज़ाम कितना ख़राब हो गया है, कमरे में कॉकरोच ही कॉकरोच। फोटोग्राफर ने चौंक कर उनको देखा और पहचानने की कोशिश की। फिर खातून की झुर्रियों वाले चेहरे पर नज़र डालकर अलम से दूसरी तरफ देखने लगा। खातून कहती रहीं, उनकी आवाज़ भी बदल चुकी थी। चेहरे पर कटुता और सख्ती थी और अंदाज में चिड़चिड़ापन और बेजारी, और वो सपाट आवाज़ में कहे जा रही थी, मैं स्टेज से रिटायर हो चुकी हूँ, अब मेरी तस्वीरें कौन खींचेगा भला। मैं अपने वतन वापस जाते हुए रात की रात यहाँ ठहर गई थी। नई हवाई सर्विस शुरू हो चुकी है, ये जगह रास्ते में पड़ती है।
और आपके साथी? फोटोग्राफर ने आहिस्ता से पूछा। कोच ने हॉर्न बजाया। आपने कहा था ना कि कारज़ार हयात ज़िंदगी में घमासान का रन पड़ा है। इसी घमासान में वो कहीं खो गए। कोच ने दोबारा हॉर्न बजाया और उनको खोए हुए भी मुद्दत गुजर गई। अच्छा, खुदा हाफिज़। खातून ने बात ख़त्म की और तेज़ तेज़ कदम रखती कोच की तरफ चली गई। वॉलरस जैसी मूछों वाला फोटोग्राफर फाटक के नज़दीक जाकर अपनी टीन की कुर्सी पर बैठ गया। जिंदगी इंसानों को खा गई, सिर्फ कॉकरोच बाकी रहेंगे। आज की कहानी आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके फैमिली और फ्रेंड्स में आप जैसे ही कहानियों के शौकीन कदरदान और हैं, उन्हें ये कहानी व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या kavita के साथ। तब तक अलविदा।